हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है। आज मैं बताने वाला हूँ कि कैसे आप नॉन सीएस के बंदे होके भी IT interview, मतलब IT company के इंटरव्यू कैसे क्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो समझो कि आपको कोई भी programming laungauges नहीं आती हो तो भी आप कैसे इंटरव्यू क्रैक कर सकते हो, इंटरव्यू में राउंड्स कैसे होते हैं। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि समझो आप मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या बीकॉम, एमकॉम किसी भी फील्ड से हो, ठीक है, आपकी एजुकेशन किसी भी फील्ड से हुई हो, ठीक है, आपने मन बना लिया है कि आपको एक IT company में जॉब करनी है, चाहे वो कोई भी हो, गूगल हो, अमेज़ॉन हो, माइक्रोसॉफ्ट हो, कोई भी हो, ठीक है। एंड अब आते हैं कि दो तरीके होते हैं उनमें जाने के। या तो उनकी कुछ कंपनीज़ होती हैं जो ओपन वैकेंसीज निकालती हैं, कोई भी ग्रेजुएट हो, रिसेंट ईयर के जो फ्रेशर्स होते हैं ना, जैसे समझो कि 2019 में आप पास आउट हो, 2019 चल रहा है, तो उस ईयर में वो कंपनी वैकेंसी निकालेगी उस ईयर या पिछले साल वालों के लिए कि आप ये हमारी एग्ज़ाम है, टीसीएस जैसे हो गई, कि उनका क्यूटीएन करके एग्ज़ाम भी है, अगर वो एग्ज़ाम्स क्वालिफाई कर लेते हो आप तो फिर क्या होता है, वो आपको कोई भी एक programming laungauges की ट्रेनिंग देती है 3 से 6 महीने, वो भी पेड होती है, फिर आपको उसी पे जॉब करनी होती है, ठीक है। ये पहला तरीका हो गया। अब दूसरा तरीका क्या हो गया कि जैसे आपने मन बना ही लिया है कि मुझे IT company में जॉब करनी है, फिर आपने कोई रोल भी चूज़ कर लिया है, मुझे डेटा साइंसेस या डेटा मैनेजमेंट या फ्रंट एंड या बैक एंड, UI UX, इस मतलब इन इनमें से कोई एक जॉब रोल में मुझे जॉब करना है। फिर आपने क्या किया कि किसी एक Training institute से ट्रेनिंग भी ले ली उस चीज़ की, एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर और एक पर्टिकुलर रोल के लिए आपने ट्रेनिंग भी ले ली इंस्टीट्यूट से। फिर आप जाते हो कंपनी, उसी कंपनी में जाते हो जिस कंपनी में इस जॉब रोल की रिक्वायरमेंट होती है। तो इस सेकंड वाले मेथड में क्या होता है, आपका चांसेस 60% ज़्यादा होता है सेलेक्ट होने का। क्यों? पहले वाले में क्या होता है कि सब इन, सब इंटरव्यू देते, किसी को भी पता नहीं है कि उनका जॉब रोल क्या होने वाला है, तो लैक्स ऑफ पीपल उस उन कंपनीज में अप्लाई करती है, टीसीएस जैसे में। तो समझो अब लैक्स कितने इतने लोग अप्लाई कर रहे हैं, चांसेस कितने होंगे सेलेक्ट होने के, टेन परसेंट, टेन परसेंट से ज़्यादा चांसेस नहीं होंगे, टू बी ट्रू। अब सेकंड मेथड में क्या होता है कि आपने कोई रोल चूज़ कर लिया है, कोई सॉफ्टवेयर सीख लिया है ऑलरेडी, उसके बाद आप उसी कंपनी में अप्लाई करते हो जिस कंपनी में रिक्वायरमेंट हो। तो कंपनी को क्या होता है, पहला तो ये होता है कि ये बंदे ने ऑलरेडी ये चीज़ सीखी हुई है या सर्टिफाइड है, तो ईजिली आपको ले भी लेती हैं, ठीक है। अब कमिंग टू इंटरव्यू पार्ट कि इंटरव्यू में क्या होता है, एज अ मतलब समझो आप इलेक्ट्रिकल से हो, सिविल से या मैकेनिकल से हो, अगर IT का इंटरव्यू हो रहा है तो क्या चीज़ें आपको सोचनी चाहिए या कैसे क्लियर होता है इंटरव्यू। तो मैं बता दूँ दोस्तों कि समझो कि पहला राउंड कुछ बेसिक राउंड होगा, शायद टेलीफोनिक मान लो, वो जो भी चीज़ आपने सीखी है उसका कुछ बेसिक पूछेंगे, तो आपको सिर्फ वो बेसिक ही बताना है, उससे ज़्यादा उनको कुछ नहीं बताना, ठीक है। फिर दूसरा राउंड होगा, दूसरे राउंड में वो क्या करेंगे, मोस्ट प्रोबेबली आपका स्क्रीन शेयर, मतलब उनका स्क्रीन शेयर करेंगे एंड शायद आपको कोई प्रोग्राम रन करने के लिए बोलें कि ये करके बताओ या ये चीज़ करके बताओ।
तो आपको उस वक्त वो प्रोग्राम रन करना है और परफॉर्म करना है। तो अब दोनों राउंड में दोनों देखो, पहला राउंड तो ईजिली क्रैक हो जाता है, ठीक है, बिकॉज आपने ऑलरेडी वो चीज़ सीखी है, तो जब एक्सप्लेनेशन करना रहता है उस चीज़ का तो डिफाइन कर देते हो ईजिली। अब दूसरे राउंड में क्या होता है कि आपको प्रोग्राम रन कर रन करके भी दिखाना होता है। इसमें मे बी आपको थोड़ी दिक्कत हो, बट ऐसा मत सोचना, आप एज अ फ्रेशर हो, कंपनी आपको फ्रेशर ले रही है, उनको भी पता है कि आप फ्रेशर हो, तो ये कंपनी क्या एज्यूम करती है आपसे कि आप भले ही उस चीज़ को हंड्रेड परसेंट एग्जीक्यूट ना कर पा रहे हो, लेकिन एटलीस्ट आपका जो लॉजिक है ना, यहाँ से जो लगा रहे हो प्रोग्राम लिखने के पीछे, वो सही है, क्योंकि आप जो जो लाइन लिख रहे हो वो लाइन वो दिख रहा होगा, स्क्रीन शेयर किया है, तो मे बी आपसे पूछे पूछेंगे भी कि मतलब ये जो आपने लिखा है इससे आप क्या एग्जीक्यूट करना चाह रहे हो, ठीक है। तो अगर आपका प्रोग्राम नहीं भी रन हुआ, आउटपुट नहीं प्रॉपर आया, तो भी वो एटलीस्ट आपको स्कोर करेंगे, ठीक है। सेम मेरे टाइम पे भी हुआ था, मैंने जो आंसर्स दिए थे कुछ करेक्ट थे, कुछ इनकरेक्ट थे, बट मैंने बोला कि as a fresher I didn't gone through that like that level, so I didn't know about that, okay. तो सिंपल होता है, डू नॉट हेजिटेट. अब समझो कि आपका फर्स्ट राउंड तो ईजिली मोस्ट प्रोबेबली सबसे हो जाता है, समझो कुछ कुछ चीज़ें पूछते हैं। सेकंड राउंड भी टेक्निकल भी समझो कि फिफ्टी परसेंट लोगों का हो ही जाता है, पहले इंटरव्यू में नहीं, पाँचवें दसवें में हो जाएगा, राइट। सेकेंड राउंड भी क्लियर हो गया। अब coming to third round, okay. अब इनमें मैंने पहला राउंड डायरेक्ट वो बताया कि आपके प्रोग्रामिंग के रिलेटेड कुछ चीज़ें पूछ सकते हैं, मे बी उसके पहले बहुत सारी कंपनियां एप्टीट्यूड और रीजनिंग भी रखें, ठीक है। मेरे केस में एप्टीट्यूड रीजनिंग नहीं था, इसलिए मैं वो इंक्लूड नहीं कर रहा, बट आपके केस में प्रिपेयर करके चलो, अगर पूछ लिया तो क्या करोगे, ठीक है। अब coming to third round, third round होता है HR round, ओके। अब बहुत लोगों के दिमाग में ये मिसकम मिसकंसेप्शन है कि पहला और दूसरा राउंड, मतलब अगर समझो आपका मैनेजर राउंड हो गया तो तीसरा राउंड आपका मतलब डिसीजन मेकिंग नहीं होता, HR round decision making नहीं, आपको सिर्फ नेगोशिएशन एंड इंट्रोडक्शन होता है। तो मैं एक एक्सपीरियंस बता दूं, मेरे ही कंपनी में एक बंदे को मतलब इंटरव्यू लिया गया था, बट इंटरव्यू उसका अच्छा गया, first second round manager round भी बहुत अच्छा गया, डायरेक्टर के साथ जो राउंड हुआ वो भी अच्छा गया, लेकिन एचआर ने उसको रिजेक्ट कर दिया। सो एचआर ने रिजेक्ट कर दिया, उसकी वजह से उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, नहीं लिया, भले डायरेक्टर और मैनेजर ने अप्रूव कर दिया था। सो बहुत मैटर करता है कंपनीज़ में ये भी, इस चीज़ को ध्यान में रखना। HR round is also one of the important round. अब मेरे केस में बताता हूँ मेरे थर्ड राउंड में क्या हुआ था। सो थर्ड राउंड में एचआर थी एंड वो इंडिया लेवल की एचआर थी, मतलब पूरे इंडिया का रिक्रूटमेंट का वो एचआर देखते थे। सो उन्होंने मुझसे कुछ इंट्रोडक्शन किया। फिर मेरे इंग्लिश के बारे में बहुत लोगों को, आप लोगों को डाउट है ना कि इंग्लिश इंग्लिश मतलब पूरी वो होनी चाहिए क्या, एकदम मतलब हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, ऐसा कुछ है, सो फ्लुएंट होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। देखो अब मेरे केस में उन्होंने मुझसे पूछा, सो लाइक उन्होंने मुझसे ऐसा पूछा, Shubham like your English is not like that much good. So मैंने उनको एक्सप्लेन किया। सो मैं बोला कि as I was living in Gujarat and in Gujarat most of the people we use to talk either in Gujarati either in Hindi. Okay, even though I studied from English medium, but uh, the, the we talked 90% of time in Hindi, either in Gujarati. So as I moved to Bangalore, I got the opportunity to know and to talk in English with people. So that's how it will be improved, and in future it will be improved as I'll be working in the company with the organization. So मैंने उनको फ्रिक्वेंटली ये चीज़ बोली कि हाँ ठीक है, मेरी कंडीशन ऐसी थी कि मैं जहाँ रहता था वहाँ पे वही लैंग्वेजेस बोली जाती थी, इसलिए मुझे मतलब इंग्लिश पे उतना अच्छा ग्रिप नहीं है, बट मतलब मैं जैसे इवॉल्व हुआ, मतलब मैं जैसे जैसे बात करने लगा लो, लोगों से, वैसे वैसे इम्प्रूव हो गया, इन फ्यूचर में भी इम्प्रूव हो जाए हो जाएगी, that's not an big deal. ठीक है, ये बात उन्होंने पूछी। फिर मेरे एजुकेशन के रिलेटेड मुझसे कुछ क्वेश्चंस पूछे, एजुकेशन यानी आपने कहाँ से पढ़ा है, यही सब जो बेसिक्स होता है। फिर मेरे बारे में कुछ पूछा एंड फिर क्वेश्चन आया कि जैसे मैं मैकेनिकल फील्ड से बिलोंग करता हूँ, सो एच आर ने मुझसे पूछा भी, as I can see in your resume you belong from mechanical, so can you let me know like as as you have nothing to do with the programming, why you are uh, like why you want to move in a clinical industry and in a programming language. Okay, so मैंने बोला कि like as we are living in the third generation and I believe like uh, like one person cannot be like judge on their certification or on their like academics. मैंने अपफ्रंट बोला एचआर को कि हम एक थर्ड जनरेशन में रहते हैं और हम किसी को उनके एकेडमिक्स के बेस पे जज नहीं कर सकते। As I like to work with technology and मुझे पहले से ही टेक्नोलॉजी में पस, मतलब इंटरेस्ट था, इसीलिए मैंने, और वो बात सही है, इसीलिए मैंने जो अपना मैकेनिकल फील्ड में है, इनिशियली जब उसमें एक मंथ मैंने जॉब किया था तो मैंने उससे पहले पी डी एम एस सीखा था, ऑटोकैड और P D M S, just because उस पर भी मुझे टेक्नोलॉजी के साथ काम करना था, इन शॉर्ट कंप्यूटर्स के साथ। सो, मैंने एचआर को ये चीज़ सिंपली बोली कि पहला पॉइंट तो ये रखा कि हम थर्ड जनरेशन में हैं एंड एकेडमिक्स के बेस पे हम किसी को जज नहीं कर सकते that he will be working on that और नॉट. सो पहला पॉइंट ये बोला। दूसरी पॉइंट ये बोला कि मैंने मैकेनिकल में भी टेक्नोलॉजी पे काम किया है, पी डी एम एस पे, एंड uh, मुझे पसंद है, इसलिए मैंने मैकेनिकल में वही चीज़ चूज़ की। एंड सेम मैंने सोचा कि I have a good capability and I can go ahead, that's why I move into totally into programming as and I am here with you now.
सो, ये कुछ क्वेश्चंस उन्होंने बेसिक पूछा एंड थोड़ी बहुत ऐसे बातचीत हुई। फिर मैंने उनके बारे में पूछा। सो, पहले उन्होंने मेरी क्लास ली फिर मैंने भी थोड़ी देर उनकी क्लास ली जब उन्होंने मुझे मौका दिया। सो, मैं क्लास नहीं ली इन शॉर्ट उनके बारे में पूछा थोड़ी देर पाँच दस मिनट बात बात की। फिर that's how ये हो गया। अब दो चार दिन हो चुके थे एंड उसके बाद मुझे जो उन्होंने ऑफ़र दिया था मुझे आज भी याद है आई थिंक संडे का डे था एंड uh, मैं उस वक्त हैदराबाद में था। सो, संडे का दिन था आई थिंक मुझे नाइन थर्टी का उन्होंने ऑफ़र रिलीज़ किया था मॉर्निंग में। सो, देखो so how easy it is like ये बहुत ईजी होता है आपको सिर्फ प्रॉपर गाइडेंस की एंड एक प्रॉपर पाथ की ज़रूरत होती है ठीक है। अभी मैं वो भी बताने वाला हूँ कि Startup कंपनीज़ में कैसे अप्लाई करें ठीक है लास्ट में बिकॉज़ उसमें ईजी होता है। उससे पहले मैं कुछ चीज़ें और बताना चाहता हूँ सो बने रहें। अब दोस्तों बहुत लोगों का मुझसे जैसे मैंने अभी तक थाउजेंड कॉल अटेंड किए हैं ठीक है कोई चार्ज किसी से कुछ चार्ज नहीं लिया जस्ट फ्री क्योंकि आज से मुझे दो साल पहले बहुत दिक्कत हुई थी तो मैंने बहुत लोगों को इंस्टाग्राम पे रिप्लाई किया बहुत लोग मोस्टली सबका कॉल लिया मैंने बट अब कुछ दिनों से नहीं ले पा रहा है बिकॉज़ फ्लो बहुत बढ़ गया है। सो बहुत लोग मुझे अभी मैसेज कर रहे हैं बट उनका रिस्पॉन्ड टाइमली नहीं हो पा रहा either on YouTube either on Instagram. But हाँ बहुत लोगों की कोशिश करता हूँ एटलीस्ट मैं दिन में दस कॉल अटेंड करता ही करता हूँ ठीक है। बट मैंने एक बेसिक डाउट एक बेसिक क्वेश्चन जो सबके मन में देखा है जो आप लोग के कि हम कहाँ से सीखें क्या सीखें। सो, अगर कुछ नहीं पता तो पहली चीज़ किसी जो ऑलरेडी इंडस्ट्री में वर्क कर रहा है जैसे मैं वर्क कर रहा हूँ उनसे सजेशन लो और उनसे पूछो कि क्या वो आपको हेल्प कर सकते हैं वो सॉफ्टवेयर सिखाने में बिकॉज़ उनसे बेहतर कोई नहीं जानता होगा उस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी या सॉफ्टवेयर के बारे में ठीक है। उनसे पूछो नहीं तो चेक करो अपने नेटवर्क में कोई कौन क्या कर रहा है फ्रंट एंड बैक एंड उनसे पूछो आपने कहाँ से आपकी जर्नी स्टार्ट की थी। अब बहुत लोग क्या करते हैं डायरेक्ट इंस्टीट्यूट को कॉल लगाते हैं और इंस्टीट्यूट में बोल इंस्टीट्यूट वाले बोल देते हैं ये चीज़ अच्छी है आप ये कर लो। इंस्टीट्यूट गलत नहीं है बट इंस्टीट्यूट का काम है वो जो काम कर रहे हैं वो बिजनेस है राइट। वो आपको मना नहीं करने करने वाले सीखने से ठीक है एंड वो आपको सिखाएंगे भी no doubt but working professional से पूछोगे तो वो अपने वर्क एक्सपीरियंस के आ, साथ बताएगा। अभी जैसे मैं सैस पे काम करता हूँ और मैं सैस के भी ट्रेनिंग भी देता हूँ ठीक है कुछ बच्चों को। सो अब सैस के बारे में मुझसे बेहतर कौन बता पाएगा मे बी शायद कोई बता पाए बट लेकिन इंस्टीट्यूट वाले I can suggest I can like hundred percent sure उनसे बेहतर मैं बता पाऊँगा क्योंकि मैं इंडस्ट्री में वर्क कर रहा हूँ ठीक है अप टू डेट इन्फॉर्मेशन है मेरे पास। सो इंस्टीट्यूट से मेरा ज़्यादा प्रेफरेंस है किसी कनेक्शन से अपने पूछें उनसे जानें एंड सैस पे काम करना हो तो मुझसे पूछ सकते हैं।
ठीक है। बहुत लोगों ने बोला कि सर ये यूडमी कोर्सेरा पे कोर्सेस हैं वहाँ से कर लो क्या, या फ्री में यूट्यूब पे मटेरियल है वहाँ से कर लो क्या। दोस्तों अगर आप नॉन सी एस से बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो और आप पैशनेट नहीं हो इस चीज़ में, ठीक है, जस्ट सब लोग करना चाह रहे हैं इसलिए कर रहे हो, तो दोस्तों ये इतना ईजी नहीं है, टू बी ट्रू, ये डिफ़िकल्ट है। आप जो सोच रहे हो कि यूट्यूब से कर लूँ या ये 200-400 वाले कोर्सेज से कर लूँ, इतना आसान होता तो सभी लोग करके आज सबकी जॉब लग चुकी होती। मेरी बात को समझो, इतना आसान होता तो अभी सबकी जॉब लग चुकी होती कोर्सेरा और यूडमी से कोर्सेज कर कर, ठीक है। सो ये इतना ईजी नहीं होता एंड uh, बहुत डिफ़िकल्ट भी नहीं है। लेकिन बहुत लोग बोलते हैं कि सर वहाँ पे 200-400 में कोर्सेस है, 500 हज़ार में कोर्सेस हैं, पर वो तो यार कोर्सेस है, वो मटेरियल है। वो मटेरियल आपने एक बार ले लिया वीडियो मटेरियल, और आपको, आप नॉन सी एस से हो, आपको लॉजिक मेन चीज़ देखो, इंटरव्यू क्रैक करने के लिए सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होती, लॉजिक समझ की ज़रूरत होती है, और वो समझ आपको कोई एक्सपीरियंस पर्सन या कोई एक अच्छा ट्यूटर ही दे सकता है। अब आप वीडियो मटेरियल लोगे, वीडियो मटेरियल ने उसको जो बताना था उसने बता दिया, आपको कोई डाउट आया तो अब वो वीडियो मटेरियल में आपने कोर्सेरा यूडमी कहीं से भी लिया हो, पाँच सौ हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, अब कैसे पूछोगे, किससे पूछने जाओगे? एक बार पूछ भी लिया किसी ने बता दिया, बार बार किससे पूछोगे? इसलिए मेरा मानना है किसी वर्किंग एक्सपीरियंस, वर्किंग प्रोफेशनल या तो फिर किसी अच्छे ट्यूटर के पास से सीखें वो पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर एंड आगे बढ़ें, ठीक है। अब कमिंग टू Startup कंपनीज़ में कैसे अप्लाई करें, तो Startup कंपनीज़ के लिए दोस्तों मैं स्क्रीनशॉट भी ऐड कर दूंगा। एंजल लिस्ट करके एक वेबसाइट है, एंजल लिस्ट, मैं उसका स्क्रीनशॉट ऐड कर रहा हूँ। ये वेबसाइट पे इंडिया एंड फॉरेन की 90% कंपनी, 90 नहीं 100% कंपनी लिस्टेड हैं जो कि Startup हैं, ओके। एंड इस पे एक्टिवली हायरिंग होती है। यहाँ तक कि मैंने भी जो जॉब स्टार्टिंग में ली थी Startup में, वो इसी के थ्रू ली थी। अब मेरा केस अलग था एंड आपका केस अलग हो सकता है, क्योंकि मैंने इनिशियली मेरा खुद का Startup किया था, ओके, वडोदरा में मेरी जो लोकेशन है उस बेस पे मुझे वहाँ पे हायर किया गया था, ठीक है। आपके केस में वो डिफरेंट डिफरेंस हो सकता है। सो, मेरे केस में मुझसे रिज्यूम विज्यूम कुछ नहीं मांगे या जस्ट बिकॉज मेरा खुद का Startup और उसका एक्सपीरियंस था, मुझे अच्छा रोल मिला वहाँ पे, एक Startup में अच्छा एक्सपीरियंस मिला था। बट आपके केस में क्या है, समझो आप कोई सॉफ्टवेयर सीख रहे हो, उसी सॉफ्टवेयर पे आपको जॉब करनी है, तो ईज़िली आप उस पर अप्लाई कर सकते हो। ये वेबसाइट की मैं स्क्रीनशॉट भी ऐड कर रहा हूँ, इस पर अप्लाई कर सकते हो और बहुत चांसेस होते हैं कि आपको रिस्पॉन्स आए यहाँ पे, ठीक है। बिकॉज Startup में क्या होता है, उनको ऐसे ही बंदे चाहिए होते हैं। अब Startup क्या होता है कि वो एक्सपीरियंस वाले बंदे ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर पाते इनिशियली, ठीक है, क्योंकि यार उनको पे बहुत तगड़ा करना पड़ता है। तो ये आपकी एंट्री के लिए बहुत अच्छा है, यहाँ पे जाके अपना प्रोफाइल बनाएं एंजल लिस्ट पे, अपनी सारी की सारी डिटेल अच्छे से ऐड करें।
और इनके फाउंड, इनका ऑप्शन, एक ऑप्शन भी आता है कि आप कंपनी के फाउंडर का नेम और सब चीज़ें भी देख सकते हैं। तो इनके फाउंडर का नेम देखें, फिर इनके फाउंडर को आप पर्सनली लिंक्डइन पे जाके भी अप्रोच करें कि मेरा नाम ये है एंड मैं इस टेक्नोलॉजी में इंटरेस्टेड हूँ और मुझे एक्सपीरियंस भी है, so can you give me other opportunity. So ऐसे चांसेस होते हैं, आपके चांसेस बढ़ जाते हैं। एंड ये एक ओवरऑल मैंने वीडियो बनाया, मे बी आपके दिमाग में और भी डाउट होंगे, मे बी और भी क्वेश्चंस होंगे, सो आप मुझे कमेंट्स में पूछें। कमेंट्स में ना आंसर मैं कर पाऊँ, कमेंट्स में दोस्तों क्या होता है पता है, मैंने मोस्टली नोटिस किया मेरे से, सबके सेम ही क्वेश्चन है, तो मैं मोस्टली वही सोचता हूँ कि अगर सेम क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं ना तो मैं एक वीडियो ही बना दूँ उस चीज़ के ऊपर, वो बेटर रहेगा एक एक को आंसर करने की जगह। सो मुझे क्वेश्चंस पूछो एंड मैं बेसिकली उनका आंसर करूँगा। एंड दोस्तों देखो, कोर्स आप कहीं से भी करते हो, बीस हज़ार से करते हो, दो लाख से करते हो, एक लाख से करते हो, लेकिन वहाँ से करो जहाँ से आपको समझ आए। सर्टिफिकेट के पीछे मत भागो, सर्टिफिकेट की वैल्यू नहीं है। बहुत लोग बोलते हैं वो, वो सॉफ्टवेयर सैप का या सैस का ग्लोबल सर्टिफिकेट कर ले क्या, यही कर लें। आप लोग को पता है मेरे पास अभी सैस का, मैं जिस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा हूँ उसका मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, मेरे पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है वो सैस का, फिर भी मतलब मैं कर रहा हूँ कंपनी में जॉब, जस्ट बिकॉज मेरे पास स्किल थी, मैं इंटरव्यू क्रैक कर पाया। एक सर्टिफिकेट का वैल्यू सिर्फ आपके रिज्यूम में होता है, उसको उसकी नज़र पड़ने तक का, फिर तो वो इंटरव्यू होने के बाद वो इंटरव्यू पे आपको जज करेगा, आपके सर्टिफिकेट पे आपका सिलेक्शन कभी भी नहीं होगा। सो सर्टिफिकेट में मत जाएं और कोई भी सॉफ्टवेयर सीख रहे हैं तो उसको लॉजिकली समझें, ओके। इसलिए मेरा सजेशन रहता है कि किसी वर्क एक्सपीरियंस से कंसल्ट करें एंड मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं मीनवाइल। एंड, uh, ठीक है, तो अभी के वीडियो में इतना ही रखते हैं एंड बाकी बाद में देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, गुड नाइट।